जैहन साथियों आप सभी का सौगत है हमारे यूटूब चैनल एंपिस्टेडी जोन में दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं महीला बंबालविकास से समंदित महत्पून प्रशने साथियों महीला परविक्षे से समंदित इसमें हमने चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बैल आइकन को जरूर तबाएए ताकि साथियों आपको आने वाले सभी वीडियो के अपडेट मिलती रहे चलिए वीडियो के सुरुआत करते हैं चतिसगड़ का मुख मंत्री कौन है वुपेश बगेल जी है चतिसगड़ के विक्त मंत्री कौन है तो भुपेश बगेल जी है चतिसगड़ के सिक्षा मंत्री कौन है उमेश पटेल जी है उच्छी सिक्षा मंत्री है और प्रेम सहय जी है वुजो स्कूल सिक्षा मंत्री है तिन दो पदो परे मुख मंत्री हैं उबित मंत्री जी हैं उमेश पटल जी के पास क्या-क्या है शिक्षा मंत्री है और ग्रह मंत्री हैं खेल मंत्री कौन है तो उमेश पटल जी है ग्रह मंत्री तामरदर्ज साहू है देखते हैं किस पत्पल है तो पंचायत एवं ग्रामिन विकास, लोगस्वास्त एवं परिवार कल्यान, चिकित्सा, सिक्षा, योजना, आर्तिक एवं सांकिके, वी सूत्री, पाणिचिकर, जी एश्टी, मंत्री है तामरतोचु साहु जी क्या है, लोक निर्मान, ग्रह, जेल, धर्मस्व, परिटन, एवं संस्क्रती, मंत्री है रविंद्र चौबी जी क्या है, संसिदिय, कार, विधी, एवं विधाई, कार, क्रसी, एवं जैप रोद्योग की, पसुपालन, मचली पालन, जल, संसादन, एवं आयकट, मंत्री है मुहम्मद अकबर जी क्या है, परिभान विभाग के, आवास एवं परियावरण, वन विभाग, खात एवं नागरिय अपूर्ती, उभोगता, संरक्षन विभाग उभेश पटल जी क्या है, उचे जिक्षा एवं तक्नीकी सिक्षा, कौसल विकास एवं जन्सक्ति नियोजन, विज्ञान एवं प्रद्योग की, खेल एवं युवा कल्यान विभाग के मंत्री है जैसे अग्रवाज जी किस पत पर है, तो राजश एवं आब्दा प्रबंदन, पुनर्वास, पंजियन एवं स्टाफ पत पर है अनिला भेडिये किस पत पर है, महिला एवं बालविकास, समाच कल्यान मंत्री है डॉक्टर से डहरिया किस मंत्र पर है, तो नगरी प्रसासन एवं विकास मंत्री है गुरू रुद्र कुमार किस पत पर है, लोग स्वास्त यानत्र की एवं ग्रामोद्य योग किस पत पर है प्रेम सहाई जी किस पत पर है, स्कूल सिख्षा, नुचुचित जाती, जन जाती, अन्ने पिछड़ा वर्ग, एबं अल्पसंक्यक, कल्यान, सहकारिता, पानी जीकर, आपकारी उद्योग, प्रेम से सहाई मंत्री है परिशे देखते हैं, चतिसगड़ राज का गठन कब हुआ था, तो 1 नवंबर 2000 में हुआ था, चतिसगड़ राज की राधानी क्या है, रायपूर है, बस 2000 को किस राज से अलग होका, चतिसगड़ का एक नया राज बनाया गया था, तो मद्यप्रदे से अलग होके बनाया भारत के लोक सभा में, चतिसगड़ राज संबंधी मद्यप्रदेश पुनर गठन विधियर का पारित किया था, तो 31 जुलाई 2000 को पारित किया था, राज में कुल कितनी राज सभा सीते हैं, तो 5, चतिसगड़ राज में कुल कितनी विधान सभा सीते हैं, 90, राज में कुल कितने लोग सबसीते हैं ग्यारा राज में बरतमान में कुल कितने संभाग हैं पांच चतिस गड़ राज का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है बस्तर चतिस गड़ राज का सबसे छोटा संभाग कौन सा है दुर्ग चतिस गड़ राज की स्थापना के समय राज में कुल कितने जिले थे? 16. 36 गड़ राज में बरतमान में कुल कितने जिले हैं? 32. 36 गड़ राज का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो राजनन्त काउं हैं? चेत्रफल की द्रश्टी से 36 गड़ राज का सबसे छोटा जिला कौन सा है? कौरेला, पैंडरा, मारवाही. 36 गड़ राज का कौन सा जिला? प्रश्टी छाया प्रदेश के अंदर का ताता है? कवर्धा. 36 गड़ राज के प्रतम राजपाल कौन थे? तो दिनेस नंदन सहाय जी थे. 36 गड़ राज के प्रतम मुक्मंत्री कौन है? तो अजित प्रमोथ जोगी जी हैं. 36 गड़ राज के प्रतमान राजपाल कौन है? श्री विश्वा भूशन हरी चंदन जी हैं. 36 गड़ राज के प्रतमान मुक्मंत्री कौन है? उपेश पगेल जी हैं. 36 गड़ राज के राज के भासा क्या है? हिंदी और 36 गड़ी हैं. चतिस गड़ राज का राज की गीत क्या है अर्पा पैरी के धार चतिस गड़ राज का राज की वाक्य क्या है गड़बो नवा चतिस गड़ चतिस गड़ राज की पसू कौन सा है तो जंगली भैसा है 36 गड़ राज का राज की व्रक्ष कौन सा है? साल व्रक्ष है राज का राज की पक्षी क्या है? पहाडी मैनम 36 गड़ राज का कुल छेत्रपल कितना है? 1,35,154 वर्क किलोमीटर 36 गड़ राज का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? रायपुर 2011 की जनगर्ना की अनुसर चतिसगर्णा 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 क A. पाली, B. अपवरंस, C. सौरसैनी, D. मागदी आपको सही जबाब हो जाएगा B. अपवरंस, भारती आरे भसाओं का विकास किस भासा से हुआ है तो B. अपवरंस से हुआ है अगला सवाल है, 36 गड़ की प्राचिन भासा का नाम क्या था? A. अबदी, B. हल्वी, C. कोसली, D. इन में से कोई नहीं आपको सही जबाब हो जाएगा C. कोसली, 36 गड़ की प्राचिन भासा का नाम क्या था? तो कोसली था अगला सवाल है, वीडियो में लास्त बने रहे होगा साथिया C. कड़ी राजबाचा दिवस की तिथी पतलाईए 14 अगस्त, 21 फरवरी, 28 नमबर, 14 सितंबर आपको सही जबाब क्या हो जाएगा? C. कड़ी राजबाचा दिवस की तिथी पतलाईए तो 28 नमबर है आपका अगला सवाल है 36 गड़ी राजभासा आयोक का गठन हुआ था आपके उप्षन है ए अगस्त 2009 में सेतंबर 2009 में अगस्त 2008 में अगस्त 2007 में आपका सही जवाब हो जाएगा अगस्त 2008 में साथियो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं हीरा लाल सुकल ने 36 गड़ के भासा परिवारों को कितने रूपों में बाटा है तो आपके उप्षन है A2 B3 C4 D5 सही जवाब क्या हो जाएगा B3 आपका अगला सवाल है 36 गड़ राजभासा आयोक का प्रथम प्रांती सम्मेलन कहा हुआ था आपके उप्षन है A कोर्भा में D भिलाई में C बिलासपुर में D राइपुर में सही जवाब क्या हो जाएगा B भिलाई में आपका अगला सवाल है हलभी किस भासा परिवार से है आपके उप्षन है A द्रविन B हलभी C R D मुंडारी सही निमने में से कौन बस्तर अंचल की बोली नहीं है आपके उप्षन है A हलभी B कोणी C सदरी T भदरे आपको सही जवाब क्या हो जाएगा C सदरी निमने में से कौन बस्तर अंचल की बोली नहीं है तो सदरी आपको अगले सवाल है चतिसगर राजबासा आयोग का सबता मधि कभ आयुजुत हुआ था परवरी 2019 में मार्च 2019 में जनवरी 2019 में में से कोई नहीं आपका तो अधिविशन कब आयुजित हुआ था तो माय 2019 में आयुजित हुआ था आपको अगला और आखरी सवाल है है हमारे वीडियो का कौन सी चतिसगड़ी बोली नहीं है आपके आपके विजवारी बी सदरी वीडियो आपको कैसा लगा साती हो कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद